सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का वचन को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की कृपा मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज फरवरी की 24 तारीख है, शनिवार है और आज के पाठ के द्वारा, सुसमाचार के द्वारा प्रभु हम सबों को एक नई शिक्षा प्रदान करता है, एक अनोखी शिक्षा। वैसे प्रभु यीशु मसीह स्वयं एक अनोखे हैं, उनकी शिक्षा अनोखी है। जो लोग इसको सुनते हैं, समझते हैं, उसके अनुसार चलते हैं, उनको एक अद्भुत जीवन बिताने की विशेष कृपा, शक्ति, सामर्थ्य मिलती है। और जो इसको समझते नहीं हैं वो प्रभु से, प्रभु के साथ जुड़ नहीं सकते। इसलिए प्रभु आज के दिन में एक अनोखी शिक्षा हम सबों के सम्मुख रखता है। तो नॉर्मल शिक्षा प्रभु के ज़माने में या उसके पूर्व की नॉर्मल शिक्षा ये थी कि अपने पड़ोसी से प्रेम करना और अपने से बहरी से बैर, ये नॉर्मल बात है। अगर पड़ोसी है उससे प्रेम करना और बहरी है उससे बैर रखना और बैर करना, ये एक प्रकार के सामान्य बात थी। किसी ने अगर अपने बहरी से बैर रखा हो कोई कुछ नहीं कह सकता, नॉर्मल बात हो गई। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ऐसा नहीं चाहते, प्रभु यीशु मसीह ऐसा नहीं चाहते, परंतु प्रभु ये चाहता, मैं तुमसे कहता हूँ अपने शत्रुओं से प्रेम करो। प्रभु चाहता है कि शत्रुओं से प्रेम करें। ये नई शिक्षा है जो कि प्रभु यीशु से पहले किसी ने भी नहीं कहा। शत्रुओं से प्रेम करने की बात नहीं कही। ये अनोखी शिक्षा है प्रभु यीशु की कि हम सभी अपने शत्रुओं से प्रेम करें। कितना कठिन है यह शिक्षा, इसका पालन करने के लिए। सुनने के लिए अच्छा लगता है, लेकिन ये शिक्षा का पालन करने के लिए कितना कठिन है शत्रुओं से प्रेम करना। जमाना आज वह है, अपनों से ही लोग तब तक प्यार नहीं करते जब तक अपना कोई मतलब, कोई लक्ष्य, कोई उद्देश्य नहीं होता। जब तक कोई लक्ष्य, उद्देश्य, मतलब नहीं होता, तब तक लोग अपनों से ही प्यार नहीं करते। अब ऐसे परिवेश में प्रभु की शिक्षा क्या है, नई शिक्षा क्या है? अपने शत्रुओं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। चारों ओर हम अत्याचार की बातें सुनते हैं, देखते हैं। कहीं बार हम लोगों ने खुद ही सहा भी होगा कुछ मात्रा का अत्याचार। और उसके बाद प्रभु क्या, हमसे क्या कहता है?
अत्याचार करने वालों के लिए प्रार्थना करें, क्योंकि प्रभु की शिक्षा बहुत ही कठिन है, बहुत ही अनोखी है। बहुत सारे प्रभु के शिष्य जो अनुसरण कर रहे थे, प्रभु की ऐसी शिक्षा सुनने के बाद वो चले गए प्रभु को छोड़ के। इतनी कठोर शिक्षा का पालन कौन कर सकता है, यह कहते हुए लोग दूर चले गए। लेकिन यही शिक्षा हम सबों को जीवन की ओर ले चलती है। यही शिक्षा हमें अनंत काल का सुख प्रदान करा सकती है। यही शिक्षा हम सबों को हमेशा खुशियाँ प्रदान कर सकती है। इसलिए इस शिक्षा को ग्रहण करना, समझना और उसके अनुसार चलना बहुत ही आवश्यक है। इसलिए प्रभु ने कहा, अपने बैरी से बहर नहीं बल्कि अपने शत्रुओं से, यानी कि बहरे से प्रेम करो और जो अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। ये इसके लिए हमें विशेष कृपा मांगनी होगी प्रभु से, क्योंकि प्रभु यीशु ने अपने शत्रुओं से प्रेम किया, जिन्होंने उनको सूली पर चढ़ाया, कोड़ों की मार मारी, उपहास निंदाएँ की, उन सबों को प्रभु ने माफ किया। हम लोग इतना आसान से ना माफ कर सकते हैं शत्रुओं को, ना उनसे प्यार कर सकते, ना उनके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। इसलिए हमें विशेष रूप से प्रभु से ये सामर्थ्य, शक्ति, बल, हिम्मत और साहस मांगनी है, जैसे कि हम सम-, सीख जाएँ कि कैसे हम अपने शत्रुओं से प्रेम करें, कैसे बैरी से प्रेम करें और अपने सताने वालों के लिए हम प्रार्थना करें। ये बात हम सीख सकें, इसका गहरा अर्थ हम समझ सकें। आगे प्रभु का वचन कहता है कि स्वर्गीय पिता जैसे बने, स्वर्गीय पिता जैसे बने, यानी कि उसकी संतान है हम सभी। इस बात का एहसास होना जरूरी है कि मैं स्वर्गीय पिता का बेटा हूं, स्वर्गीय पिता की बेटी हूं। जब मुझे इस बात का एहसास होगा मेरा पिता स्वर्गिक पिता है जो सबसे प्यार करता है, भले और बुरे से भी प्यार करता है, धर्मी अधर्मी से प्यार करता है, भले बुरे के लिए इंतजाम करता है, धर्मी अधर्म के लिए प्रबंध करता है, पक्षपात नहीं करता है, भेदभाव नहीं करता है, सबसे बेहद बराबर समान तरीके से प्यार करता है। इस बात का जब मुझे एहसास होगा कि तब मैं उसकी संतान के भांति जीवन बिता पाऊंगा। हमारे कर्म से हम प्रकट करते हैं, जताते हैं या अगले को संदेश देते हैं कि हम किसके संतान हैं। जैसे संत योहन अपने पत्र में लिखता है, ईश्वर प्यार है, जो जानता है कि ईश्वर प्यार है वो एक दूसरे से प्यार करता है।
जो ये नहीं जानता कि ईश्वर प्यार है, वो एक दूसरे से प्यार नहीं कर पाता है। इसलिए उस ईश्वर को जानना बहुत ही ज़रूरी है, तब जाके हम अपने आप को जान पाएंगे मैं है कौन। अगर मैं ईश्वर का बेटा हूँ या बेटी हूँ, उसका पुत्र या पुत्री हूँ, तो मुझे अपने पिता के जैसे आचरण करने की ज़रूरत है। क्षमा देते हुए, माफ़ करते हुए, दूसरों की मदद करते हुए, अ, दूसरों की सहायता करते हुए, जो हर संभव दूसरों को आगे बढ़ाने का प्रयास करते हुए हमें दूसरों की मदद करने की ज़रूरत है, तब जाके हम स्वर्गीय पिता की संतान बन जाएंगे। अगर हम उन्हीं से प्यार करेंगे जो हमसे प्यार करते हैं, तो इससे कौन सी बड़ी बात। हमें प्रभु ने बताया कि हम उनसे प्यार करें जो हमसे नफरत करते हैं, उनसे प्यार करें। ये हम सबों के लिए चुनौती है आज के दिन में। आगे प्रभु का वचन कहता है, प्यार करने वालों से ही प्यार नहीं, भाइयों को ही नमस्कार नहीं। प्यार करने वालों से प्यार हर कोई करता है। जो आपसे नफरत करते हैं, आपके पीठ पीछे बातें करते हैं, आपका नाम खराब करते हैं, आपके, अ, आपके लिए अलग-अलग प्रकार के षड्यंत्र रचते हुए आपको एक प्रकार के, अ, मानसिक तनाव या दर्द पहुंचाते हैं, उन लोगों से प्यार करना कोई आसान नहीं है। किसी के भी मुंह से अगर ऐसे कोई परिवेश में कोई गुजर गया हो, उनके मुंह से आशीर्वाद के शब्द नहीं निकलते। किस प्रकार के शब्द निकलते हैं हम सभी भलीभांति जानते हैं। इसलिए प्रभु ने इस कठिन कार्य को हमारे सम्मुख रखा है कि हम, अ, प्यार करने वालों से प्यार नहीं, हमारे हमसे प्यार नहीं करने वालों से प्यार करें, अपने भाइयों को ही नमस्कार नहीं, बल्कि हमारे, अ, भाई के अतिरिक्त, हमारे नज़दीक के लोगों के अतिरिक्त जो हमसे दूरियां बना, बनाते हैं, हमारा शत्रु बनते हैं, दुश्मन बनते हैं, उनसे भी प्यार करें। कितना कठिन कार्य और जिम्मेदारी प्रभु आज के दिन हम सबों को सौंपता है। और ऐसा करने से ही हम अपने स्वर्गीय पिता के संतान बनेंगे, अन्यथा नहीं। अगर स्वर्गीय पिता के संतान बनना है, इन सारे चुनौतियों को सुनना, समझना, उसके अनुसार जीना बहुत ही ज़रूरी है। आगे प्रभु का वचन कहता है, जो कि आज के पहले पाठ से हमने लिया है, सारे हृदय से अपने और आत्मा से, अपने हृदय से और आत्मा से ईश्वर के आदेशों का पालन करो। ऐसा करने से हम जीवित रह पाएंगे। प्रभु के आशीष बरकत हमारे जीवन में आएगी। सारे हृदय से और आत्मा से ईश्वर का वचन का पालन, आदेशों का पालन करना। अगली बात प्रभु ने हमें बताया है, पवित्र बनने का प्रयास करते रहें निरंतर। चालीसे के ये अवधि में हम सभी पवित्रता की साधना करें। पिता परमेश्वर हमसे क्या चाहता है इस बात का पता लगाएं और उन्हीं कार्यों को, उन्हीं बातों को करने का प्रयास करते रहें। इसलिए पवित्र बनने का प्रयास करते रहें।
ये सारी बातें प्रभु हमें बताते हुए हम सबों को क्या बताता है? पूर्ण बनो जैसे स्वर्गिक पिता पूर्ण है, पूर्ण बनो जैसे स्वर्गिक पिता पूर्ण है। ये बहुत बड़ी चुनौती है, बहुत बड़ा एक निमंत्रण है और इसके लिए हमें बहुत त्याग तपस्या करना होगा, बहुत कुछ सहना होगा, झेलना होगा, बर्दाश्त करना होगा, तब जाके प्रभु ने जो हम, जो हमारे लिए निर्धारित लक्ष्य रखे हैं उस लक्ष्य तक हम पहुंच पाएंगे। इसलिए हम आइए आज के दिन में हम लोग प्रार्थना करें। हमने नव जीवन का संदेश अभी सुना है, एक नई शिक्षा सुनी है, नई शिक्षा के अंतर्गत क्या-क्या करना है इस बातों को सुना, इसलिए प्रभु से हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के वचनों के लिए, आज के संदेश के लिए। आपने हम सबों को एक नया, नई शिक्षा, एक नया संदेश प्रदान किया है। इसको समझने, उसके अनुसार जीने की शक्ति सामर्थ्य हमें प्रदान कर। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।